क्या नीतीश कुमार चेहरा हो सकते हैं विपक्ष में लोकसभा का? तो नीतीश कुमार जी की खुद की स्वयं की बात करें तो सुशासन बाबू के नाम से जाने जाते हैं, लेकिन 2010 और खासकर 2015 के बाद नीतीश कुमार जी की लोकप्रियता में लगातार गिरावट आई है। और ये रिजल्ट बताते हैं या आंकड़े बताते हैं 2020 के चुनाव के आते आते जब नीतीश कुमार की पार्टी ने भाजपा के गठबंधन के साथ करीब 115 सीटों पर चुनाव लड़ा और उसमें से केवल तिरालीस सीटें जीत पाए। दूसरे तरफ बीजेपी ने 110 सीटों पर चुनाव लड़के 75 सीटें जीती। तो हम केवल नीतीश कुमार जी की खुद की बात कर लें, इवन 2015 में भी उन्होंने जब लालू प्रसाद आरजेडी के साथ गठबंधन किया तो उनकी केवल इकहत्तर सीटें आई और आरजेडी की 80 सीटें आई। तो ये दर्शाता है कि लगातार ग्राफ गिरता जा रहा है और इसी के चलते 2020 के चुनाव के दौरान नीतीश कुमार जी को ये घोषणा करनी पड़ी, ये मेरा आखिरी चुनाव है। तो उसके 2024 के लोकसभा चुनाव के संदर्भ में नीतीश कुमार जी की भूमिका देख पाना और कह पाना अभी थोड़ी जल्दबाजी होगी।
भाजपा का जो कोर एक वोटर है या समर्थक है या काडर है, वो भी अब विश्वास करता है कि हमारी अपनी सीटें यदि इतनी आ सकती हैं खुद से, तो कहीं हमको एक मुखर राजनीति करनी चाहिए। और दूसरी बात है कि उनका ये भी मानना है कि 2005 से 17 साल तक मुख्यमंत्री रहे नीतीश कुमार, उन पर भी अब एंटी इनकम्बेंसी है। तो भाजपा की भी अंदरूनी चाह थी कि वह अपनी राह चले। बिहार को अगर छांट भी दिया जाए तब भी पूरे भारत में विंध्य के उत्तर के जो राज्य हैं वहाँ से भी और विंध्य के दक्षिण के राज्यों से भी और पश्चिमी इलाकों से भी, उत्तर उत्तर पूर्वी इलाकों से भी मत लेकर वो प्रधानमंत्री बनते हैं। तो अब जो आने वाले दिन हैं उसमें 2024 के लिए अब केवल यही कहा जा सकता है कि क्या नरेंद्र मोदी 2024 में भी वैसे ही गति पे चलेंगे जैसे वो पीछे 2020 उन्नीस के चुनाव में आए, या फिर कोई गठबंधन जो है वो उपज सकता है। तो इसका उत्तर तो मैं सवाल बना रही हूँ, वैसे ही आप समझ लीजिए कि नरेंद्र मोदी का जनाधार जो आज बहुत विस्तृत जनाधार है, क्या बिहार छांट के अब केंद्र की सरकार बनेगी 2024 की, यही सवाल रहता है।
2024 के संदर्भ में अगर देखें, आज के जो बिहार में घटना घट रही है उसका क्या असर 2024 पर होगा। अब विपक्षी एकता जिसकी बार बार बात होते रहती है, जिसकी हवा निकल गई प्रेसिडेंट के चुनाव और वाइस प्रेसिडेंट के चुनाव को देखें, लेकिन कम से कम एक मनोबल बढ़ेगा विपक्ष की पार्टियों के बीच में और उन्हें लगेगा कि एक प्रयोग बिहार में हुआ है, क्यों ना ये प्रयोग दूसरे राज्यों में भी किया जाए। तो एक तो ये साफ असर दिखाई पड़ता है, विपक्षी एकता की ओर धीरे धीरे पार्टियां बढ़ेंगी। दूसरी, कौन विपक्ष के विपक्षी पार्टियों को लीड करे, तो ये बार बार इस बात की होते रहते थे कि नीतीश कुमार इसको लीड कर सकते हैं, इस पे भी कुछ चर्चा होगी।
और कांग्रेस को एक नया, एक तरह से कहते हैं रिजुविनिएट होगा कांग्रेस, सत्ता में आएगी, राज्यों से सत्ता जा रही है, पार्टी के वर्करों में एक उत्साह बनेगा, उन्हें लगेगा कि अब हमारी हम सत्ता में हैं। तो ये सब चीजों का असर दिखाई पड़ेगा 2024 में। इसका अर्थ क्या होगा, इसके इलेक्टोरल आउटकम क्या होंगे, वो तो भी नहीं कह सकते, लेकिन विपक्ष के नजरिए से देखें तो उनके लिए कुछ प्लस पॉइंट तो जरूर है।